दोस्तों, जब गर्मियों में हम बहुत डिहाइड्रेटेड फील करते हैं तो हमें ज़रूरत होती है किसी एनर्जी ड्रिंक की। इसी तरह से अगर आपकी फिस स्किन भी बहुत डल फील कर रही है, कोई ग्लो नहीं है, तो मैं जो आपके साथ आज वाटरमेलन का फेशियल शेयर कर रही हूँ, ये आपकी स्किन के लिए एक एनर्जी ड्रिंक का वर्क करेगा। और ये जो वाटरमेलन का फेशियल है, ये आपके स्किन पे लाइटनिंग ब्राइटनिंग इफेक्ट देने के साथ साथ इतना ज़्यादा रिफ्रेशिंग फील कराएगा कि आपको लगेगा आपके फेस में कोई मैजिक हो गया है। तो चलिए, इसके लिए सबसे पहले हमें चाहिए वाटरमेलन का जूस, और वाटरमेलन को ग्रेट करके मैंने जूस निकाल लिया है। आप ग्राइंड करके, स्क्वीज़ करके भी जूस निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर ले लिया हमने वाटरमेलन का जूस, और दो जो है वाटरमेलन के छिलकों के टुकड़ों का इस्तेमाल भी हम करने वाले हैं। किस तरह से इस्तेमाल करना है मैं बताऊंगी आपको। और एक अलग बाउल में दो से चार चम्मच वाटरमेलन के जूस को हम अलग कर लेंगे। इसकी हमें क्रीम बनानी है आगे। और जो ये ज़्यादा वाला जूस है इसमें हम डिप करने वाले हैं वेट वाइप्स को। अगर आपके पास वेट वाइप्स नहीं है तो आप फेस शीट मास्क का इस्तेमाल कर सकते हैं, वो भी नहीं है तो नॉर्मल टिश्यू पेपर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो इनको इसमें हम डिप करके फ्रिज में रखने वाले हैं ताकि ये बहुत अच्छे से ठंडा हो जाए। और जब हम इसको अपने फेस पे अप्लाई करेंगे तो विश्वास मानिए दोस्तों, आपको इतना अच्छा लगेगा कि आपने जैसे कोई बेहतरीन सा ट्रीटमेंट पार्लर से कराया है। थोड़ा सा जूस मुझे इसमें कम लग रहा था तो मैंने और जूस ऐड कर दिया है और इसको रखने वाली हूँ मैं अब फ्रिज में। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप रेफ्रिजरेटर में भी रख सकते हैं। और जो ये दो से चार चम्मच जूस निकाला था इसमें ऐड किया है मैंने ऑलिव ऑयल, और ऐड करेंगे एक बड़ा चम्मच एलोवेरा जेल, बेसन, विटामिन ई। हमने इसमें जितने भी इंग्रेडिएंट्स यूज़ किए हैं दोस्तों, ये इतने ज़्यादा पोटेंट और इफ़ेक्टिव हैं कि एक बार ट्राई करने के बाद आपको बेहतरीन रिजल्ट मिलेंगे। आ, पूरे फेशियल का जो बेस है वो वाटरमेलन है। वाटरमेलन की बात करें तो नाइन्टी परसेंट जो है, एटी से नाइन्टी परसेंट इसमें वाटर होता है। तो किसी भी चीज़ को हाइड्रेटेड और मॉइस्चराइज रखने के लिए वाटर बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा वाटरमेलन में जो है ग्लूटाथियोन एंटीऑक्सीडेंट्स होता है, जो कि हमारे एज स्पॉट यानी पिगमेंटेशन पे वर्क करता है। मैं यहाँ पर तीन स्टेप्स आपके साथ शेयर कर रही हूँ। आप किसी भी एक स्टेप को फॉलो कर सकते हैं अगर आपके पास टाइम नहीं है तो। चलिए सबसे पहले स्टेप की तैयारी करते हैं। और ये जो टुकड़े मैंने लिए थे वाटरमेलन के, इनमें चाकू से कट लगा के मैंने थोड़ा सा दही और कॉफ़ी ले लिया है। तो इस तरह के दो टुकड़े मैंने तैयार कर लिए हैं। जैसा मैंने बोला, अगर आप सारे स्टेप फॉलो नहीं कर सकते हैं तो किसी भी एक स्टेप को आप कर सकते हैं। तो चलिए रेडी हो गए हैं हमारे फेशियल के इंग्रेडिएंट्स और स्टार्ट करते हैं हम अपना फेशियल। फर्स्ट स्टेप हम करने वाले हैं क्लिनजिंग और स्क्रबिंग एक साथ। तो जो वाटरमेलन के छिलकों के टुकड़े हमने दही और कॉफ़ी के साथ तैयार किए हैं उनको अपने फेस पे अप्लाई करेंगे। सर्कुलर मोशन में पूरे फेस पे तीन से चार मिनट तक अप्लाई करना है। दही और कॉफ़ी दोनों क्लिनजिंग और स्क्रबिंग एक साथ हमें इफेक्ट देंगे और दोनों ही हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छे होते हैं। दही और कॉफ़ी दोनों ही हमारे स्किन की जो डेड सेल्स हैं उनको रिमूव करते हैं। स्क्रबिंग से black heads, white heads remove होते हैं और जो नेचुरल हमारा स्किन का छुपा हुआ निखार है वो बाहर आता है। इसके बाद आपको गर्म पानी में टॉवेल को डिप करके चेहरे को अच्छे से पोंछ लेना है। यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा हमारा स्टीमिंग का प्रोसेस। अगर स्टीमर है तो आप स्टीमर का इस्तेमाल कर सकते हैं।
अब इसके बाद हम अप्लाई करेंगे अपनी मसाज क्रीम। मसाज क्रीम को आपको चेहरे पे सर्कुलर मोशन में धीरे धीरे हल्के हाथों से अप्लाई करना है और अपवर्ड डायरेक्शन में ही हम मसाज करेंगे। हमारे मसाज का जो मेन एम है वो स्किन को टाइट करना, ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाना होता है। तो कभी भी नीचे की ओर आपको मसाज नहीं करनी है, हमेशा ऊपर की ओर मसाज करनी है अपवर्ड डायरेक्शन में तीन से चार मिनट के लिए। और इसके बाद हम फिर से उसी तरह से एक गर्म पानी का टॉवल लेके पोंछ सकते हैं अपनी स्किन को। और इतना करने के बाद ही आपको इतना अच्छा लगेगा ना, ऐसा लगेगा सच में क्या मैजिक हो गया है। देखिए कितना ज़्यादा ग्लो लग रहा है मेरे फेस पे। अब लास्ट स्टेप जो है हमारा, जो फेस शीट मास्क के लिए हमने वेट वाइप्स, टिश्यू या फेस शीट मास्क को वाटरमेलन के जूस में डिप करके फ्रिज में रखा था, हम उसका इस्तेमाल करने वाले हैं। मेरे पास फेस शीट मास्क था, बट मैंने इस तरह से शो किया है कि अगर आपके पास फेस शीट मास्क नहीं है तो आप इस तरह से इसका एक्सपीरियंस कर सकते हैं। किसी भी टिश्यू को ले लीजिए, उसको वाटरमेलन में डिप किया था और छोटे छोटे टुकड़ों में काट कर आप अपने पूरे फेस पर अपने फेस को कवर कर सकते हैं। तो कोई ज़रूरी नहीं है कि आपको कोई चीज़ करने के लिए बड़ी बड़ी महंगी चीज़ों की ही ज़रूरत है, आप टिश्यू से भी इस चीज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये देखिए, मैंने वेट वाइप्स को कट करके पूरे फेस पे अप्लाई कर लिया है और ये बहुत अच्छे से फेस शीट मास्क वैसा इफेक्ट दे रहा है। ये इतना ठंडा है कि इसको लगाने के बाद ही बहुत अच्छा लग रहा है। और जो ये बचा हुआ वाटरमेलन का जूस है, एक ब्रश से हम इसको अपने टिश्यू पेपर पे या फेस शीट मास्क पे अप्लाई कर लेंगे, क्योंकि ये थोड़ी थोड़ी देर में सूख रहा है। तो हम इस पर अप्लाई करते रहेंगे, कम से कम पाँच मिनट के लिए इसको फेस पे रखेंगे। और मुझे लगाने के बाद बहुत नींद आ रही थी, इतना ज़्यादा रिलैक्स्ड फील कर रही थी मैं। और अब मैंने पाँच मिनट बाद इसको हटा दिया है, चेहरे को हल्का सा पोंछ लिया है और कंप्लीट हो गया है हमारा फेशियल इतने बेहतरीन रिजल्ट के साथ। तो एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा दोस्तों, तीनों स्टेप नहीं तो एक स्टेप आप ज़रूर ट्राई करिए और देखिए कितना अच्छा लगेगा आपको। वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching.